चतीजगर में भूपेश बगेल सरकार में नौ मंत्रियों ने मंत्री पद की शपत ली। कवासी लखमा का नाम पुकारा गया। वो शपत क्रहन करने के लिए आये लेकिन वह खुद शपत नहीं पढ़ सके। इसके बाद चतीजगर का अतिरिक प्रभार संभाल रही राजिपाल आनंदी वेन पटेल ने पूरी शपत पड़ी और मंत्री दोहराते रहे। बताया जात है कि भूपेश बगिल सरकार के कवासी लखमा ऐसे मंत्री हैं जिन्होंने कभी स्कूल का मूम तक नहीं देखा। उनका जन्म साल 1903 में सुकमा जिले के नागारास गाउं में हुआ था। मूल रूप से किसानी का काम करने वाले लखमा राज्य के गठन के बाद से ही लगात चुनाव जीतते रहे हैं। वो बस्तर की कोंटा सीट से विधायक है। नहीं पड़ पाए हिंदी लेकिन की कई देशों की यात्रा। अनुसूचित जाती से आने वाले कवासी लखमा के बारे में बताया जाता है कि उन्होंने कभी अपचारिक शिक्षा भले ही नहीं ली हो लेकिन वो न्यूजीलेंड, आस्ट्रेलिया और सिंगापो जैसे कई देशों की यात्रा कर चुके हैं। कॉंग्रेस के सत्ता में आने के पहले वो विपक्ष में रहते हुए वहुप नेता विपक्ष की भूनिका निभा चुके हैं।